हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और जो लोग अच्छे नहीं हैं वह सबसे पहले अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। तो साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं PhD admission 2021 के बारे में। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन का बटन क्लिक कर लीजिएगा, ताकि अगली बार से कोई भी अपडेट डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। आज हम लोग बात करने वाले हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान के बारे में। तो देखिए साथियों, एक बात तो क्लियर है कि पहले जो सी you set के थ्रू होता था राजस्थान, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान है वो सी you set के थ्रू ही यहाँ पे एडमिशन होता था, लेकिन अब इन्होंने अपना स्पेशली फॉर्म निकाला है। इसका एक मतलब तो साफ है कि सी you set के अंतर्गत जितने यूनिवर्सिटी आते थे शायद सब लोग अपना अपना निकालेंगे, पार्टिकुलरली सब अपना एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन निकालेंगे। तो सी यू राज ने यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान ने पहले निकाला है, तो हम लोग एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए, आप वेबसाइट पे यहाँ से चले जाइएगा C U R A J dot A C dot in पे, यह इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे एडमिशन वाले सेक्शन पे आएंगे तो आपको दिखेगा PhD admission 2021-22। यहाँ पे देखिएगा तो पांच नोटिफिकेशन है। पहला है schedule of PhD admission process, दूसरा है पीएचडी सीट मैट्रिक्स, तीसरा है general instruction to the candidates for online registration for PhD admission 2021-22 and PhD eligibility criteria 2021-22 and area of research. हम लोग बारी बारी से एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम लोग schedule of PhD admission process के बारे में देख लेते हैं। इस पर आप क्लिक कीजिएगा, फिर डाउनलोड हो जाएगा, तो इस तरीके से नोटिफिकेशन खुलेगा। यहाँ पे देखिए, ओपनिंग ऑफ एडमिशन फॉर्म की बात करें तो 15 जुलाई से यहाँ पे फॉर्म भराने की शुरुआत होगी, यानी कि आज या कल से ही। और last date for submission of online application form की बात करें तो 2 अगस्त तक आप फॉर्म को भर सकते हैं। नॉन रिफंडेबल फ़ी है एक हज़ार रुपये आपको लगेगा, प्लस में ट्रांजैक्शन चार्ज होता है बैंक का वो लगेगा। Online publication of list of candidates की बात करें, यानी कि आपका आप योग्य होंगे या नहीं होंगे, वह 9 अगस्त को लिस्ट जारी कर दिया जाएगा यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे। वेबसाइट मैंने ऊपर में बता दिया है। Last date for filling grievances का मतलब है यहाँ पे आप 11 अगस्त तक जो भी कुछ बचा खुचा चीज़ें रहेंगी उसको लेकर के आप 11 अगस्त तक यहाँ पे काम कर सकते हैं। Online publication of the final list of eligible candidates on university website, यह है 16 अगस्त को, यानी कि फाइनली जब यहाँ पे सारी चीज़ें हो जाएंगी ग्यारह अगस्त तक, उसके बाद फिर से एक बार अपडेट कर दिया जाएगा।
और ऑनलाइन जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करें, जो कि टेस्ट होगा सभी को जिनके पास net JRF नहीं है, वो 18 अगस्त को इन्होंने दिया है। ऑनलाइन प्रेजेंटेशन एंड इंटरव्यू की बात करें तो 23 अगस्त से लेकर के 31 अगस्त, ठीक है। चूँकि इतना जल्दी जल्दी इसलिए हो रहा है क्योंकि आपको पता है कि ऑलरेडी सेशन काफ़ी लेट हो चुका है। तब तो बहुत अच्छी बात है, आप एक एक डेढ़ महीने के अंदर आपका मामला क्लियर हो जाएगा कि एडमिशन होगा कि नहीं होगा। तो इंटरव्यू का भी डेट है 23 अगस्त से लेकर 31 अगस्त, तो आपके पास बहुत कम समय है, अभी से तैयारी में लग जाइए। 2 सितंबर को आपका मेरिट लिस्ट आ जाएगा, टेंटेटिव होगा। Last date of submission of fee 7 सितंबर, यानी कि 5 दिन आपको मौका दिया जाएगा अपना फ़ी सबमिट करने के लिए। आपका 9 सितंबर तक डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड हो जाएगा, आपको वेरिफिकेशन करवाना होगा और उसके बाद आपका नाम अपलोड कर दिया जाएगा जब आप एडमिशन लेंगे तो 10 सितंबर को। तो ये सारी चीज़ें थी एडमिशन शेड्यूल को लेकर के। आगे इसमें हम लोग देखते हैं पीएचडी सीट मैट्रिक्स की बात कर लेते हैं, यानी किस सब्जेक्ट में कितना सीट खाली है। तो यदि इसमें देखेंगे तो आप देखिए, ध्यान से देखिएगा, लास्ट में यहाँ पे टोटल सीट दिया हुआ है और चूंकि यह सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इसलिए यहाँ पे भारत सरकार का जो रिजर्वेशन क्राइटेरिया है वह लागू होता है, यानी ओबीसी को 27% रिजर्वेशन, एससी को 15%, एसटी को 7.5%, ईडब्ल्यूएस को 10% और बाकी में अनरिजर्व्ड। तो यहाँ पे देखिए एटमॉस्फेरिक साइंस में टोटल 8 सीट है। आप जिस कैटेगरी में आते हैं कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। बायोकेमिस्ट्री में टोटल 18 सीट है, बायोटेक्नोलॉजी में 6 है, केमिस्ट्री में 14 है, कॉमर्स में देखेंगे तो टोटल 5 सीटें हैं। मैं टोटल बात कर रहा हूँ, आप अपने कैटेगरी के हिसाब से देख सकते हैं। कंप्यूटर साइंस में 5 सीटें हैं, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में 2 है, कल्चर एंड मीडिया स्टडीज़ में 4 है, इकोनॉमिक्स में देखेंगे तो 6 है, एजुकेशन में 6 है, इंग्लिश में देखेंगे तो 10 है एंड इन्वायरमेंटल साइंस में 7 है, हिंदी में 8 है, लिंग्विस्टिक में 2 है, मैनेजमेंट में 3 है, मैथमेटिक्स में 4 है एंड uh, आगे देखते हैं माइक्रोबायोलॉजी में 10 है, फार्मेसी में देखेंगे तो 4 है, फिजिक्स में 9 है and public policy law and governance इसमें भी 7 सीटें हैं। सोशल वर्क की बात करें तो 10 सीट है, स्पोर्ट्स बायो साइंसेस की बात करें तो 10 है एंड स्पोर्ट्स साइकोलॉजी की बात करें तो 2 सीट है एंड स्टैटिस्टिक्स में 4 सीट है और योगा में 7 सीट है, यानी टोटल 171 सीट है, टोटल 171 सीट है। और सब्जेक्ट की बात करें तो पचहत्तर पचहत्तर कह रहा हूँ, 25 सब्जेक्ट है, ठीक है, 121 सीट है और 25 सब्जेक्ट है। आगे इसमें और हम लोग बात कर लेते हैं तीसरे नोटिफिकेशन के बारे में जो दिया हुआ है, general instruction to the candidates for online registration. तो इसको यदि आप देख लेंगे, जो सामान्य निर्देश होता है ऑनलाइन करने के लिए, इन्होंने लिखा है candidates who have qualified any national examination like NET, JRF, UGC, CSIR, ICMR, ICAR, GATE, GPAT, DBT, JRF, तो इन सभी को, ठीक है, इन सभी को यहाँ पे टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं होगी। ठीक, यहाँ पे लिखा हुआ है and eligible regular faculty members of C U Raj can apply for registration using this link. यानी यदि आप क्वालिफाइड हैं, ये सारी चीज़ें, ये सारा एग्ज़ाम आप क्वालिफाइड हैं, तब आपको इस लिंक पर जा कर के रजिस्ट्रेशन करना है। ऑल कैंडिडेट्स कैसे लिंक पे पहुंचेंगे, मैं आपको इसका ऑफिशियल लिंक आप जो है दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से पहुंच जाइएगा। All candidates must provide their valid email IDs and mobile numbers including the WhatsApp number. WhatsApp number भी चल, चालू होना चाहिए। एक हज़ार रुपया तो आपको लगेगा ही, जैसा कि मैंने ऊपर में भी बताया है। ये मैंने ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर में मैंने बताया है। स्टूडेंट को किसी तरीके का कोई प्रॉब्लम होता है तो आप यहाँ पे P H D C U R A J और जुलाई 2021 at the rate C U Raj dot A C dot in पर बात कर सकते हैं। ऑनलाइन इंटरव्यू होगा आपका, ठीक है। Instruction regarding the admission process की बात करें तो आप यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। जूम के माध्यम से या गूगल मीट के माध्यम से आपका इंटरव्यू होगा। दस मिनट मिनिमम इंटरव्यू होगा, ठीक है। इन्होंने कहा candidate should have limit their presentations to a maximum of 10 minutes. The presentation in PPT and PDF format must be sent in advance the respective department on the email ID और provided by the department. ये तो आपको ईमेल आईडी डिपार्टमेंट के माध्यम से दिया जाएगा, आपको वहाँ पे अपना रिसर्च प्रपोजल जो है वो आपको भेज देना है, फिर उसी से आपसे सवाल पूछा जाएगा। यदि आप कहीं पे एंट्रेंस दिए होंगे तो आपको पता होगा। आगे इसमें देखते हैं, और यदि इसमें कोई सूचना है तो जैसे पीएचडी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं तो क्राइटेरिया में आप देखेंगे कि सभी का, सभी में मिनिमम 55% मार्क्स होना चाहिए। और यदि आप S C S T O B C candidate हैं देन आपको 5% नंबर का रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो आप उसके लिए क्या करेंगे, आप उसको इसीलिए करना होगा कि जो आपका S C S T O B C certificate है या ई डब्ल्यू एस आपको वो लगाना पड़ेगा, ठीक है। ई डब्ल्यू एस को भी पाँच परसेंट रिलैक्सेशन, देखिए पाँच percent relaxation in minimum requirements of marks in granted S C S T O B C P W D and E W S candidates also, तो ध्यान रखिएगा। और इसमें और देख लें एरिया ऑफ रिसर्च जो है लास्ट का पॉइंट है, उसमें क्या है, इसमें एरिया ऑफ रिसर्च में दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए आपका सब्जेक्ट एटमॉस्फेरिक साइंस है तो यह एरिया ऑफ रिसर्च है। जैसे आप किसी भी सब्जेक्ट के छात्र हैं तो हर सब्जेक्ट का अपना रिसर्च एरिया होता है, तो यदि आपका इस एरिया से रिलेटेड कोई टॉपिक है तब आप यहाँ पर काम कर पाएंगे, और यदि इस एरिया से रिलेटेड आपका टॉपिक नहीं है तब करने का यहाँ पे कोई मतलब नहीं, फिर आप फॉर्म नहीं डालिए, ध्यान रखिएगा। जैसे मान लेते हैं कि हिंदी है तो हिंदी से आप पीएचडी करना चाहते हो तो यहाँ पे है तुलनात्मक साहित्य, लोक साहित्य, भक्ति साहित्य, भक्ति काव्य, तो इन सारे स्त्री विमर्श है, कथा साहित्य है, तुलनात्मक अध्ययन और सिनेमा है, एंड आधुनिक साहित्य है, मीडिया है। तो इन सारे टॉपिक पे, ये टॉपिक नहीं बड़ा सा टॉपिक है, बड़ा सा एरिया है। आपका जो रिसर्च प्रपोजल है इस एरिया में यदि एग्जिस्ट करता है तभी आप फॉर्म को भरिएगा। तो अपना एरिया भी यहाँ से देख सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इसमें जितने भी इंफॉर्मेशन दिए गए थे हम लोगों ने एक एक करके विस्तार से चर्चा कर ली है। किसी तरीके का कोई कन्फ्यूज़न होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उन्हें भी हमारी मदद मिले, और चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much to watch this video.